आज बसंत पंचमी है। आज हम सब ज्ञान, विद्या एवं कला की देवी माँ सरस्वती की पूजा अर्चना करते हैं। ज्ञान और विद्या की देवी सरस्वती का जन्म दिवस बसंत पंचमी वसंत ऋतु के आगमन का भी प्रतीक है। यह पर्व भारत के साथ साथ पश्चिमोत्तर बांग्लादेश और नेपाल में भी धूमधाम से मनाया जाता है। साथ ही विश्व भर में जहां भी भारतीय बसे हैं, इस पर्व को पूरे विधि विधान से मनाते हैं। यह पर्व माँ शारदे की उपासना एवं उनकी असीम अनुकंपा अर्जित करने का भी अवसर है। इस पर्व के महत्व का वर्णन पुराणों और अनेक धार्मिक ग्रंथों में विस्तार पूर्वक किया गया है। खास तौर से देवी भागवत में उल्लेख मिलता है कि माघ शुक्ल पक्ष की पंचमी को ही संगीत, काव्य, कला, शिल्प, रस, छंद, शब्द, शक्ति जिहा को प्राप्त हुई थी। इस दिन देश भर में शिक्षाविद और छात्र माँ शारदे की पूजा कर उनसे और अधिक ज्ञानवान बनने की प्रार्थना करते हैं। बसंत पंचमी के दिन विद्यालयों में भी देवी सरस्वती की आराधना की जाती है। भारत के पूर्वी प्रांतों में तो इस दिन घरों में देवी सरस्वती की मूर्ति स्थापित कर उनकी पूजा की जाती है। अगले दिन मूर्ति को नदी में विसर्जित कर दिया जाता है। बसंत पंचमी पर पीले वस्त्र पहनने, हल्दी से सरस्वती की पूजा और हल्दी ही तिलक लगाने का भी विधान है। पीला रंग समृद्धि का सूचक भी कहा गया है। इस पर्व के साथ शुरू होने वाली बसंत ऋतु के दौरान फूलों पर बहार आ जाती है। खेतों में सरसों सोने की तरह चमकने लगता है। जौ और गेहूं की बालियां खिल उठती है और इधर उधर रंग बिरंगी तितलियां उड़ती दिखने लगती है। इस पर्व को ऋषि पंचमी के नाम से भी जाना जाता है। हिंदू कैलेंडर के अनुसार प्रत्येक वर्ष माघ मास की शुक्ल पक्ष की पंचमी को मनाए जाने वाले इस त्योहार के दिन ही ब्रह्मांड के रचयिता ब्रह्मा जी ने सरस्वती की रचना की थी, जिसके बारे में पुराणों में यह उल्लेख मिलता है कि सृष्टि के प्रारंभिक काल में भगवान विष्णु को आज्ञा से ब्रह्मा जी ने मनुष्य योनि की रचना की, पर अपने प्रारंभिक अवस्था में मनुष्य मूक था और धरती बिल्कुल शांत थी। ब्रह्मा जी ने जब धरती को मूक और नीरस देखा तो अपने कमंडल से जल लेकर छिड़का, जिससे एक अद्भुत शक्ति के रूप में चतुर्भुजी सुंदर स्त्री प्रकट हुई, जिनके एक हाथ में बीड़ा एवं दूसरा हाथ वर मुद्रा में था। यह शक्ति सरस्वती कहलाई। उनके द्वारा बीड़ा का तार छेड़ते ही तीनों लोकों में कंपन हो गया और सबको शब्द एवं वाणी मिल गई। बसंत पंचमी के दिन कोई भी नया काम प्रारंभ करना भी शुभ माना जाता है।